Hey guys, welcome back to Mr. Vyaas और क्यों आपकी website position 1 पे रहते हुए बड़े ही long time के बाद में या फिर search engine ranking pages के top 10 में होते हुए कुछ दिनों के बाद में वो top 10 की ranking के pages से वो निकल करके page number 2 और 3 और 4 और में भी गाये भी हो जाती है यह guys होता है यह जितना पी impact होता है आपकी site पे that is just because of Pogo sticking so Google का Pogo sticking का funda क्या है और यह genuine funda है जो Google officially भी declare कर चुका है because इसका जो relation होता है वो user intent से होता है और अगर user का intent आपके page के साथ में सही नहीं है तो यह तो guaranteed है कि आपका जो page है वो derank हो करके वो top 10 search engine ranking से बाहर हो जाएगा so guys अगर आप समझना चाहते है what is Pogo sticking और इससे रेटेट ऐसा ही बहुत सारे वीडियोज मुझे बनाना चाहते है मुझे comment करके बताईए और सातिसा चैनल को subscribe किजिए अगर पहली बार आप चैनल पे आ रहे हैं और हाँ जो लोग English में मुझसे demand कर रहे थे यूट्यूब चैनल की उस चैनल पे दो वीडियोज अपलोड हो चुके है मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा ब्लॉगिंग ओस के नाम से एक नया चैनल स्टार्ट किया है फोर इंग्लिश व्यूवर्स तो अब उसको जा कर देख सकते हैं चले विडाउट बस्टेंट हम चलते हैं डेक्स्टाउब के स्क्रीण पर यहां पर मैं आपको स्टैप बस्टैप समझाता हूं को स्टैकिंग क्यों होता है और किसलिए यह आपकी रैंकिंग पर इंपक्त ला सकता है So guys here we are on the desktop screen, let's search some sort of results here, so basically I type SEO, okay, जिसे कि हमने कोई Google के अंदर गये, और SEO के नाम से कोई भी keyword को type किया, अभी क्या होता है, यहाँ पर आपको top 10 results देखते हैं, जिसे कि आप यह देख रहे हैं, सारे results यहाँ पर देख रहे हैं, वो totally depend करता है user के engagement को लेकर करके, जिसे में सबसे important factor होता है, वो होता है bounce rate, अभी bounce rate क्या होता है, कैसे इसको measure करना है, कैसे इसको minimize करना है, आई button में detailed video है, आप उसको जाकर करें देखिएगा और मत भुलिएगा, उसको पूरा detail में देखिएगा, तो यहाँ पर बात करते है, bounce rate और pogo sticking का मतलब क्या होता है, और imagine कीजिए कि यह page जो आपके number one की position पर rank हो रहा है, या फिर मैं आप कोई भी दूसरा keyword टाइप कर रहता हूँ, हम टाइप करता है back links, और जैसे मैं back links टाइप करता हूँ, तो फिर से मुझे ऐसा ही top 10 results दिखते हैं, तो let's wait, और जैसे कि आपको यह पर दिख रहे है top 10 results है, अभी इसमें से माल लिजे कि यह हमारा page number one है, top one में rank हो रहा है, मैंने इसको click किया, अभी मैं इसको click करने के बाद इस page के अंदर जाओंगा, लेकिन अगर मुझे इस page का content सही नहीं लगता है, लाइक उसका visual सही नहीं है, उसका layout सही नहीं है, पूरा ad सा भरा हुआ है, और पता नहीं कुछ समझ में नहीं है तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर सीधा back click करूंगा, और वापस search engine ranking के वो top 10 pages जो पहले दिख रहते, उस screen पर हमें वापस आ जाता हूँ, और इसके बाद में क्या करता हूँ, कि पहली बार मैंने इस link को click किया था, अभी second time में क्या आता हूँ, नीचे वाले link को click करता हूँ, और जा करके इसके content को पढ़ता हूँ, तो क्या हुआ, कि मैं पहले जो Google ने already कोई page है, जो already rank किया था, लेकिन उस page पे user long time तक रुका नहीं उस particular session में, और उसने page पे जाते तुरंद back मार दिया, and that is a part of a bounce rate, bounce rate का फंडा यह भी होता है, वो पुरा browser को close करके ही चला जाए, तो यह positive sign है, आपको इसमें डड़ने के जरूत नहीं है, लेकिन अगर कभी ऐसा कुछ होता है, कि वो आपकी site पे आया, लेकिन back होने के बद वो वापस top 10 results में गया, आपके नीचे वाला pages और दूसरे के pages पे click करके, वो second वाला page पे आया है, जैसे मैं अभी this page पे आया हूँ, और इस page का content मैंने read किया, और guys इसके बाद मैं इसको close करके चला गया, तो that means कि Google को समझ में आता है, कि पहला जो post है, जो top 10 के अंदर first position पे rank हो रहा है, वो कही ने कही user के intent को deliver नहीं करता है, और जब भी वो user के intent को deliver नहीं करता है, तो Google उस page को derank करना चालू करेगा, और जिस page पे सबसे ज़्यादा clicks आ रहा है, वो page आप होना चालू करेगा, तो guys यह जो concept होता है, that is called the Pogo Staking, Pogo मतलब आपने जम किया, पहले कहीं और गये, फिर नहीं जमा, आप वापस search engine ranking pages पे आए, और इसके बाद नीचे वाले bottom वाले pages पे आए, और वहाँ पर जाकर किया आपने long time तक stay किया, तो Google को signal मिल गया, कि भाई यह वाली website है, वो rank करने लाएगा, वो वाली नहीं है, तो ऐसी ही multiple users के testing तो होती ही रहती है, अगर कुछ search engine में top 10 में है, तो बहुत सार उस पर traffic आता है, और traffic को आने के बाद Google इसकी basis पे judge करता है, और that is a part of a bounce rate, actually जो pogo sticking होता है, that is a part of a bounce rate user गया, उसने bounce किया, browser bounce करके चला गया, लेकिन वापस वो front page पे आया, और इसके बाद दूसरी site के अंदर गया, तो ये आपके लिए बहुत ही danger sign है, और ये officially Google ने declared किया है, as a ranking signal, because Google is itself is a search engine, और search engine का सबसे बड़ा मकसद होता है, लोगों तक अच्छी से अच्छी information, और quality information पहुँचाना, अगर कोई page है, जो quality criteria को match नहीं करता है, तो definitely Google उसको derang करना चालू करता है, so guys, आपको इस चीज़ समझ में आ गही होगी, exactly Pogo sticking होता क्या है, और किस तरह के से Pogo sticking काम करता है, so आपका main focus ये होना चाहिए, कि आप जब भी कोई page create करे, तो हमेशा ये मैंने आपको बोला है, कि उपर का जो image होता है, उसको थोड़ा सा छोटा रखे, क्योंकि वो ही अगर आपका page का आधा page cover कर लेता है, तो guys, उस case के अंदर दिक्कत ये हो जाती है, कि बंदे को image से interaction हुआ तो ठीक है, तो bounce back मार के चला जाएगा, और जब भी ओर नीचे page को click करेगा, तो समझड़ा आपकी लग गई, आपको यहाँ पर पोगो sticking का मतलब समझ में आया है, और यही एक major reason है, आपकी site को D rank होने का number 1 की position से number 10, और पता नहीं और भी कहा कहा level तक जा सकती है, आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, चोटा सा वीडियो तर बताना बहुत जरूरी था, क्योंकि बहुत सा लोगों के comment पी आ रहत है, आज के लिए इतना है, I hope कि आपने Facebook group को join किया होगा, और Telegram channel और group को join कर लिजिए, अगर आप ऐसे ही quality information मुझसे चाहते हैं, आज के लिए इतना है फिर्म मिलेंगे एक लिए वीडियो के लिए तब तक के लिए जय ही जय भारत,